नमस्ते, मैं हूं पूनम गौड़ और आप देख रहे हैं oneworldnews.com की प्रस्तुति ओन ग्रहों की बातें। आज के प्रोग्राम में मैं बताऊंगी आज का पंचांग, हर राशि का राशिफल, एक रोचक सी कहानी सुनाऊंगी मैं, और आखिर तक मेरे साथ जुड़े रहिएगा। जिनका जन्मदिन है उनका वर्षफल कैसा रहेगा ये बताऊंगी और साल भर के उपाय भी। शुरू करते हैं आज के पंचांग से। आज बुधवार 29 मई 2024 है। ज्येष्ठ का महीना चल रहा है। कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि रहेगी दोपहर 1:39 तक, उसके बाद सप्तमी। श्रवण नक्षत्र रहेगा प्रातः 8:38 तक, उसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र। इंद्र योग रहेगा रात्रि 11:34 तक, उसके बाद वैधृति योग। राहु काल रहेगा दोपहर 12 बजे से 1:30 बजे तक। रवि योग रहेगा प्रातः 8:38 से 30 मई प्रातः 5:24 तक। षष्ठी को नीम का सेवन करने से, नीम की पत्ती या फल खाने से या दातुन मुंह में डालने से नीच योनियों की प्राप्ति होती है, ऐसा ब्रह्मवैवर्त पुराण के ब्रह्मखंड में कहा गया है। दिशाशूल रहेगा उत्तर। ये था आज का पंचांग। बात करते हैं राशिफल की। मेष राशि, आज कामुकता बढ़ सकती है, शरीर में ऊर्जा की कमी महसूस कर सकते हैं, हीन भावना का शिकार हो सकते हैं आप, खान पान से एलर्जी हो सकती है। आज का दिन संघर्ष करना पड़ सकता है, हानि के योग हैं। अगर इन सब से बचना है तो हनुमान चालीसा का पाठ करें। वृषभ राशि, गुप्त संपर्कों से खुशी मिलेगी, मनचाहा निवेश कर पाएंगे, रिसर्च में सफलता मिलेगी, मनचाहा जीवन साथी चुनने का मौका मिलेगा, सबके साथ प्रेम से चलेंगे। मिथुन राशि, आज भाग्य आपके साथ है। डॉक्टर्स, नर्सेस, खाद्य पदार्थों के उत्पादकों, होटल में कार्य करने वालों के लिए, लॉयर्स, फाइनेंसियर्स के लिए दिन अच्छा रहेगा। कर्क राशि, विदेश से संबंध गहराएंगे, धर्म के कार्यों में रुचि बढ़ेगी, अनजान व्यक्तियों के साथ समय बीतेगा। भगवान की कृपा से आज आप रोग मुक्त हो सकते हैं। सिंह राशि, आज कार्यों में बाधाएं आ सकती हैं, ठगे जाने से बचें, मां की सेहत का ख्याल करें। विद्युत यंत्र यानी इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स, फर्नीचर, वाहन की सर्विसिंग करानी पड़ सकती है। कन्या राशि, कड़ी मेहनत के बाद सफलता मिलेगी, ट्रांसफर ऑर्डर आज मिल सकते हैं, टेंडर पास हो सकता है। तुला राशि, जीवन साथी से दूर रह सकते हैं, वाकपटुता से लाभ होता दिख रहा है, लोन से महंगी चीजें खरीद सकते हैं। वृश्चिक राशि, कोई मूवी देखने सिनेमा हॉल जा सकते हैं, कला के क्षेत्र में उपलब्धि मिल सकती है, इमेजिनेटिव स्किल में सुधार आएगा।
धनु राशि, गुप्त योजना बना सकते हैं। दी हुई वस्तुएं वापस मिल जाएंगी। प्रेम प्रसंग बढ़ेंगे। कंपनी शेयर्स को लेकर कोई निर्णय ले सकते हैं। मकर राशि, मां के साथ किसी झील के किनारे समय बिता सकते हैं। भाग्य आपके साथ है। नए विकल्पों व अवसरों का लाभ उठाएं। कुंभ राशि, लेखन से आर्थिक लाभ होता दिख रहा है। किसी से बहस में उलझ सकते हैं। कोई चेक डाक से मिल सकता है। उच्च पदवी से लाभ संभव है। मीन राशि, अपने कौशल में सुधार ला सकते हैं। बोलने की कला में सुधार कर सकते हैं आप आज। आत्मविश्वास से आगे बढ़ेंगे। अजनबियों के साथ दोस्ती हो सकती है। ये था हर राशि का राशिफल। बात करते हैं कहानी किस्से की। एक राजा के पास सुंदर घोड़ी थी। कई बार युद्ध में इस घोड़ी ने राजा के प्राण बचाए और घोड़ी राजा के लिए पूरी वफादार थी। कुछ दिनों के बाद इस घोड़ी ने एक बच्चे को जन्म दिया। बच्चा काना पैदा हुआ, पर शरीर हृष्ट पुष्ट व सुडौल था। बच्चा बड़ा हुआ। बच्चे ने माँ से पूछा, माँ मैं बहुत बलवान हूँ पर काना हूँ, यह कैसे हो गया? इस पर घोड़ी बोली, बेटा जब मैं गर्भवती थी तब राजा ने मेरे ऊपर सवारी करते समय मुझे एक कोड़ा मार दिया, जिसके कारण तू काना हो गया। यह बात सुनकर बच्चे को राजा पर गुस्सा आया और माँ से बोला, माँ मैं इसका बदला लूंगा। माँ ने बोला, राजा ने हमारा पालन पोषण किया है, तू जो स्वस्थ है सुंदर है उसी के पोषण से तो है। यदि राजा को एक बार गुस्सा आ गया तो इसका अर्थ यह नहीं कि हम उसे क्षति पहुंचाएं। मगर उस बच्चे की समझ में कुछ नहीं आया। उसने मनी मन राजा से बदला लेने की ठान ली। वह लगातार राजा से बदला लेने के बारे में सोचता रहता था और एक दिन यह मौका घोड़े को मिल गया। राजा उसे युद्ध पर ले गया। युद्ध लड़ते लड़ते राजा एक जगह घायल हो गया। घोड़े के पास राजा को युद्ध के मैदान में छोड़कर भाग निकलने का पूरा मौका था। यदि वह ऐसा करता तो राजा या तो पकड़ा जाता या दुश्मनों के हाथ मार दिया जाता। मगर उस वक्त घोड़े के मन में ऐसा कोई ख्याल नहीं आया और वह राजा को तुरंत उठाकर वापस महल ले आया। इस पर घोड़े को ताज्जुब हुआ और उसने माँ से पूछा, माँ आज राजा से बदला लेने का अच्छा मौका था, पर युद्ध के मैदान में बदला लेने का ख्याल ही नहीं आया और न ही राजा से बदला ले पाया। मन ने गवाही नहीं दी राजा से बदला लेने की, ऐसा क्यों हुआ? इस पर घोड़ी हंसकर बोली, बेटा तेरे खून में और तेरे संस्कार में धोखा है ही नहीं। तू जानबूझकर तो धोखा दे ही नहीं सकता। तुझे नमक हरामी हो ही नहीं सकती, क्योंकि तेरी नस्ल में तेरी माँ का ही तो अंश है। मेरे संस्कार और सीख को तू कैसे झुठला सकता है?
वाकई यह सत्य है कि जैसे हमारे संस्कार होते हैं वैसा ही हमारे मन का व्यवहार होता है। हमारे पारिवारिक संस्कार अवचेतन मस्तिष्क में गहरे बैठ जाते हैं। माता पिता जिस संस्कार के होते हैं उनके बच्चे भी उसी संस्कारों को लेकर पैदा होते हैं। हमारे कर्म ही संस्कार बनते हैं और संस्कार ही प्रारब्धों का रूप लेते हैं। यदि हम कर्मों को सही व बेहतर दिशा दे दें तो संस्कार अच्छे बनेंगे और संस्कार अच्छे बनेंगे तो जो प्रारब्ध का फल बनेगा वह अच्छा होगा। हमें प्रतिदिन कोशिश करनी होगी कि हमसे जानबूझकर कोई गलत काम ना हो और हम किसी के साथ कोई छल कपट या धोखा भी ना करें। बस इसी से ही स्थिति अपने आप ठीक होती जाएगी और हर परिस्थिति में प्रभु की शरण ना छोड़ें तो अपने आप सब अनुकूल हो जाएगा। बात आ चली है जिनका जन्मदिन है, a very very happy birthday to you, enjoy your day. वर्ष 2024 में आप अपना ज़्यादातर समय परिवार के साथ समय व्यतीत करेंगे। इस वर्ष प्रमोशन हो सकती है। प्रेम संबंधों में सफलता मिलेगी। अगर विवाह करना चाहते हैं तो विवाह हो जाएगा। परिवार में खुशियां आएंगी और मांगलिक कार्य होंगे। अगर आप लोन लेना चाह रहे हैं तो इस वर्ष लोन आसानी से मिल सकता है। आप में से कुछ लोग बहुत समय वाहन खरीदना चाह रहे होंगे तो संभावना अच्छी है। इस वर्ष आपको घर बदलने का अच्छा अवसर मिल सकता है या फिर घर की रेनोवेशन भी करा सकते हैं आप। बात करते हैं आपके साल भर के उपायों की। एमेथिस्ट का ब्रेसलेट पहने, हर शनिवार को कौवों को भोजन खिलाएं, शराब और नॉनवेज का सेवन न करें, हनुमान चालीसा का पाठ प्रतिदिन करें, दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ हर शनिवार को करें। शनिवार को पीपल के नीचे जाकर के 2 सरसों के तेल के दिए जलाएं। अगर मेरे बताए गए इन उपायों में से 2 उपाय भी आप श्रद्धा पूर्वक, विश्वास पूर्वक, नियम पूर्वक कर लेते हैं सारा साल भर, तो मेरा विश्वास है कि आपके साल भर की अड़चने दूर होंगी। अगर मेरा प्रोग्राम पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, बेल का आइकॉन जरूर दबाएं और कल फिर मेरे साथ जुड़िएगा oneworldnews.com की प्रस्तुति ओन ग्रहों की बातें में। नमस्ते।
Press the bell icon to never miss a video from One World News.